Hello everyone, welcome back to my channel. हमारे अपने चैनल पर आप सभी का स्वागत है। काफ़ी दिनों के बाद आप लोगों से बातें हो रही है। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे ही होंगे। आप जैसे भी हो अपना हाल कमेंट कर मुझे ज़रूर बताना। आप लोगों के कमेंट पढ़ना मुझे वाकई काफ़ी पसंद है और ऑलमोस्ट मैं आप लोगों के सारे कमेंट रीड भी करती हूँ। वैसे आजकल यहाँ का मौसम बहुत ही अच्छा हो गया है, वरना सर्दियों में तो यहाँ बिल्कुल भी हरियाली नहीं दिखती, सारे पेड़ पौधे सूख जाते हैं। लेकिन जैसा कि आप बाहर देख रहे होंगे कि यहाँ स्प्रिंग का मौसम ऑलमोस्ट आ ही गया है। अब तो कई पौधे ऑलरेडी आ गए हैं, इवन कुछ पौधों में तो फूल भी लगने शुरू हो गए। I think so April first week तक ये सारे पौधे फूलों से भर जाएंगे। फिर मैं आपको अपना गार्डन ज़रूर दिखाऊंगी। और जहाँ तक बात रही सब्जियों की, उन्हें मैं इस महीने के आखिर में या तो अप्रैल के फर्स्ट वीक में लगाना शुरू करूँगी, क्योंकि अभी भी यहाँ रात में काफ़ी ठंड हो जाती है। सो गार्डनिंग के लिए फ़िलहाल मौसम सही नहीं है, लेकिन जब भी गार्डनिंग शुरू करूँगी उसकी क्लिप आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर होगी। जब तक आपके बच्चे सोकर नहीं उठते, आप चाहो तो सुबह के ना जाने कितने सारे काम निपटा सकते हो, वरना एक बार बच्चे उठ गए तो बस फिर उनके ही साथ उनकी ही तैयारियों में सारा दिन ऐसे ही निकल जाता है। एक आध बार किसी ब्लॉग में मैंने एक कमेंट रीड किया था कि कमाल है, आपको सुबह उठकर रेडी होने का टाइम भी मिल जाता है। As a stay home mom मेरा सुबह उठकर रेडी होना उन्हें वियर्ड लगा। तो मुझे लगता है कि इतनी जल्दी उठकर भी अगर मैं अपने लिए वक्त ना निकाल पाऊँ तो मेरे इतनी जल्दी उठने का फ़ायदा ही क्या है। बल्कि मुझे तो लगता है कि अभी मुझे अपने लिए और टाइम निकालना है ताकि मैं अपने हेल्थ और बॉडी पर भी वर्क कर सकूं, जो कि मैं ज़रूर करूंगी। और फिर मैं ही क्या, मेरी तरह जितने भी मॉम्स हैं जिनके बच्चे अभी छोटे हैं, जो बच्चों के साथ अपनी केयर करने में स्ट्रगल कर रही हो, अपने लिए टाइम ना निकाल पाती हो, उन सभी को अपने लिए थोड़ा ही सही लेकिन वक्त निकालना बहुत ज़रूरी है। अपनी सेल्फ केयर और सेल्फ पैम्परिंग करने से इंसान पूरे दिन मोटिवेट रहता है, उनमें पॉजिटिव वाइब्स आती है और सबसे इम्पोर्टेंट आपकी सैनिटी बनी रहती है। तो फिर अपना मनचाहा काम करने के लिए भले ही आपको थोड़ा जल्दी ही क्यों ना उठना पड़े, उठकर जो आपको अच्छा लगता है वही करे, फिर चाहे आप वर्किंग मॉम हो या फुल टाइम होम मेकर, क्योंकि अगर आप खुश रहोगे तो ही अपनी फैमिली को भी खुश रख पाओगे।
कल रात को हमने ग्रोसरी शॉपिंग की थी, जिसे मैं ऑलरेडी क्लीन कर चुकी हूँ। बस अब उन्हें अरेंज करना बाकी है। और मेरे क्लीनिंग के क्लोथ्स ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके थे तो इस बार इन्हें मैंने बल्क में ले लिया है। इनकी प्राइस काफ़ी रिजनेबल थी तो सोचा कि साल दो साल आराम से निकल जाएंगे। वैसे भी मोस्टली क्लीनिंग के जितने भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करती हूँ, उन्हें बल्क में ही ख़रीदना प्रीफर करती हूँ। जब भी उन पर अच्छी सेल चल रही हो या अच्छे ऑफर में हो, साल भर की शॉपिंग आराम से हो जाती है। आपके भी फैमिली में कुछ ऐसे ब्रेकफास्ट आइटम होंगे जो घर में सब पसंद से खा लेते होंगे, चाहे वो पोहा हो, उपमा हो या इडली हो। अगर मैं अपने बच्चों से पूछूं कि ब्रेकफास्ट में वो क्या खाएंगे तो उनकी बस एक ही डिमांड होती है कि मैं उन्हें पराठे बनाकर दे दूं। उन्हें पराठों में घी लगाकर सिंपली रोल करके दे दो, आराम से खा लेते हैं। इसलिए मोस्टली मेरे घर में जो भी सब्जियां होती है लाइक गाजर, बीटरूट, पालक या ऐसी कोई भी सब्जियां जिन्हें आप आसानी से ग्रेट कर सकते हो या बारीक कट कर सकते हो, उन्हें आटे के साथ गूंथ कर मैं उनके पराठे बनाकर बच्चों को खिला देती हूँ। और अगर पराठों को और भी हेल्दी बनाना है तो आटे को पानी की जगह लेफ्ट ओवर या ताज़े दाल से या दही से गूंथ कर फिर उनसे पराठे बनाएं। आपके पराठे और भी सॉफ्ट और स्वादिष्ट बनेंगे। बच्चों को तो ऑलरेडी मैंने पराठे बनाकर ब्रेकफास्ट करा दिया है और यहाँ मैं हमारे लिए सैंडविच बना रही हूँ। आजकल पता नहीं बट समहाउ मुझे सैंडविच खाना बहुत पसंद है। आप मुझे सैंडविच लंच में या डिनर में कभी भी दो, मैं आराम से खा सकती हूँ। साथ में कभी कभार हरे धनिए की चटनी बना लेती हूँ और अगर धनिए की चटनी ना हो तो मुझे अपना सैंडविच एवोकाडो से जो गुआकामोली बनता है उसके साथ भी खाना पसंद है। और ये सैंडविच मैं अपने हस्बैंड के लिए बना रही हूँ, अदरवाइज जो सैंडविच मैं अपने लिए बनाती हूँ वो ऑलमोस्ट सेम है, बस उसमें मैं चीज़ और बटर अवॉइड करती हूँ।
Miss Gat.
Yeah, go ahead, Ayansh. Go ahead.
This is my picture.
Yes, and you made so many cool colors on that. I love how your mouse, it's like your colors are blending together in that. That looks really beautiful too.
I said, no, I will do it outside.
You done?
Open.
स्मयन स्मयन बेटा बाद में जाएगी ना बाहर।
Open, open, open.
स्मयन मम्मा को ब्रूम करने दो।
Not outside.
क्या हुआ?
Ah.
हॉट राइट? आ जाओ अंदर।
Outside.
चौक लेकर आते स्मयन, चौक लेकर आते, चौक बाहर छोड़ायो। चौक लेकर आओ और यहीं बैठ के करो।
हमारे यहाँ दिन में एक बार ही सही दाल ज़रूर बनाई जाती है। सब्जी तो खाते हैं बट रोज़ दाल खाने और बनाने की आदत मुझे मेरी मम्मी के यहाँ से आई है। और स्पेसिफिक चने की दाल और काले छिलके वाली टूटी हुई उड़द की दाल मिक्स करके नॉर्थ में जो दाल बनाई जाती है वो मेरी वन ऑफ द फेवरेट है। इसे बनाने के लिए आपको दोनों दालों को सेम क्वांटिटी में लेना है और बनाने से आधे या एक घंटे पहले दाल को पानी में भिगो कर रखें। एंड then एक कप मिक्स दाल में तकरीबन चार कप पानी डालकर कुकर की तीन से चार सीटियाँ लेना है। अभी दाल में मैंने सिर्फ स्वाद अनुसार नमक और हल्दी डाला है, बाकी दाल में तड़का हम बाद में लगाएंगे। लास्ट व्लॉग में मुझे आप में से किसी ने पूछा था कि बच्चों को किस एज तक नैप देना चाहिए और क्या आयांश और स्मैन दोपहर में सोते हैं, तो आपके बच्चों को आप जब तक दोपहर में सुला सकते हो ज़रूर सुलाएं। दोपहर में एक से दो घंटे की नैप लेना बच्चों के लिए अच्छा ही होता है। लेकिन मेरे बच्चे अब दोपहर में नहीं सोते क्योंकि आयांश के स्कूल का टाइम सुबह नौ से बारह and then Thursday and Friday दो से चार बजे तक होता है, तो उसके लिए दोपहर में सोना पॉसिबल नहीं होता। और रही बात स्मैन की, तो अगर आयांश नहीं सोए तो स्मैन को सुलाना मेरे लिए मुश्किल है। लेकिन अभी अप्रैल से आयांश के स्कूल नौ से दो बजे तक कंटिन्यूस रहेंगे, तो दोपहर में तीन से पाँच बजे तक बच्चों को सोने का मौका मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल हमारे लिए नैप लेना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है।
Making, I was making, I'm not making, I'm making muddy.
भैया making house. अच्छा बनाओ, मट्टी बनाओ।
But, but I like black, or black, not green or pink.
It's okay, whatever colour you have you can make with that.
Cooker की हमने तीन से चार सीटियाँ ले ली थी। अब कुकर भी बिल्कुल ठंडा हो गया है और यहाँ अब मैं दाल के लिए तड़का बनाकर तैयार कर रही हूँ। दाल का तड़का हम घी में तैयार करेंगे। दाल का स्वाद घी में दुगना हो जाता है। राई और जीरा के साथ मैंने लहसुन का तड़का लगा दिया है। साथ ही इसमें थोड़ा हींग भी डाल दें। जैसे ही लहसुन लाल हो जाए हम तड़के में स्वाद अनुसार हल्दी, गरम मसाला और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। मसाला एक मिनट तक भूनना है। मसाला भूनने के बाद एक कटा हुआ टमाटर ऐड कर ले। साथ ही हम नमक भी डाल देंगे। अब बस टमाटर भून जाने के बाद तड़के में दाल डाल देंगे। साथ ही मैंने बारीक कटा हुआ धनिया भी दाल में डाल दिया है। अब इस दाल को हमें मीडियम आंच में ढककर दस से पंद्रह मिनट तक उबाल आने तक पकाना है। दाल बनकर रेडी है। अब गैस बंद कर दाल को मैंने एक साइड में रख दिया और अब हम सब्जी बनाकर रेडी कर लेंगे। आज मैं सोया गोभी की सब्जी बना रही हूँ, जिसे बनाने के लिए यहाँ मैंने जीरा का तड़का दिया है। अब तेल में एक कप बारीक कटा हुआ प्याज डालकर प्याज को दो से तीन मिनट तक मीडियम से तेज आंच पर भूनना है। साथ ही लहसुन और मिर्च को कद्दूकस कर तड़के में एक टेबलस्पून लहसुन और मिर्च भी ऐड कर उन्हें अच्छी तरह और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भून ले। प्याज के भून जाने पर तड़के में मसाला ऐड करेंगे। यहाँ मैंने स्वाद अनुसार हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला डालकर उन्हें एक से दो मिनट तक भून लिया है।
जैसे ही मसाला भुन जाए, मसाले में एक कप बारीक कटा हुआ सोयाबीन डाल देंगे। यहाँ सोयाबीन को मैंने पहले ही पानी में उबालकर चॉपर की हेल्प से बारीक कट कर लिया है। अब सोयाबीन को मसालों में तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह भुनना है ताकि सोयाबीन से कच्चापन निकल जाए। सोयाबीन भून जाने के बाद उसमें एक टमाटर की प्यूरी ऐड कर मसालों में से जब तक तेल अलग ना हो जाए तब तक अच्छी तरह भूनना है। साथ ही स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। मसाला भून जाने के बाद सब्जी में लगभग एक कप बारीक कटा हुआ गोभी ऐड कर ले। गोभी को दो से तीन मिनट तक चलाते हुए सब्जी में अच्छी तरह मिक्स करना है। Then ढककर सब्जी को चार से पाँच मिनट के लिए पकाएं। पाँच से दस मिनट में सोया गोभी की सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। ये सब्जी मेरे दोनों बच्चों को काफ़ी पसंद आई थी, इसलिए इसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की। लास्ट व्लॉग देखने के बाद पालक पास्ता की रेसिपी शेयर करने की काफ़ी रिक्वेस्ट आई है, जिसकी रेसिपी मैं नेक्स्ट किसी व्लॉग में आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। इस तरह सोया गोभी की सब्जी आप भी ज़रूर बना के ट्राई करना, आपके बच्चों को भी ज़रूर पसंद आएगी। फिलहाल लंच के बाद मैंने जो भी सब्जियां मॉर्निंग में धोकर रखी थी उन्हें अरेंज कर फ्रिज में रख रही हूँ। और पता नहीं क्यों बच्चों को बर्थडे विश करने के लिए इंस्टाग्राम पर आपने मुझे बच्चों के जो पिक्चर्स भेजे हैं मैं उन्हें अपने फ़ोटो गैलरी में सेव नहीं कर पा रही हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि आप अपने बच्चों के पिक्चर्स मुझे ईमेल करके भेजें। मेरी ईमेल आईडी मैं आपके साथ यहाँ स्क्रीन पर शेयर कर रही हूँ। बच्चों को बर्थडे विश मैं नेक्स्ट व्लॉग में कर दूँगी और नेक्स्ट व्लॉग में जल्दी ही आपके साथ इसी वीक में शेयर करूँगी।
Yeah.
Very good. Now numbers.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Not that but that way.
7 plus 7.
What that?
7 plus 7, I don't know.
Fourteen.
14?
Yeah.
Wow.
I think there were but seven and fourteen.
7 plus 7, 14. But 5 plus 5?
Ten.
10.
Oh.
नहीं रिकॉर्ड करूँ आपको?
See, no.
अच्छा, प्राइवेसी चाहिए?
Go, go.
Okay, थोड़ा सा रिकॉर्ड करूँ please?
Go. Go.
Okay, I am going. Can I record little bit?
No.
My viewers want to see you.
Go.
Mm, you're making me sad.
Go!
Okay, चलो लिख लो।
Thank you.
Nobody is seeing you. कोई भी इस मैन को मत देखो।
Go, go.
या नहीं देख रहा है, कोई भी नहीं देख रहा आपको,
Go.
कोई भी नहीं देख रहा है आपको। मम्मा ने अपनी आंखें बंद की है और फिर रिकॉर्ड कर रही है।
Twenty, twenty.
You did 20? Can I see?
I said, don't see me.
Oh, don't see you?
Don't see me.
I'm not seeing you. मम्मा तो और कोई काम नहीं है क्या?
No, don't see me. Go.
नहीं देख रही है आपको। You need hair cut. Did complete.
I put A B A B C.
Daddy को दिखा कर आओ।
I put it up.
हाँ, या डैडी को दिखा कर आओ।
Go my back.